Hello students, welcome back to Meena tutorials. आज हम Nav Sanskritam के चतुर्दश पाठ भारतरत्नम् को पढ़ेंगे। पहला पैराग्राफ देखिए। भारतरत्नम् पुरस्कारः भारतस्य सर्वोच्च सम्मानः अस्ति। भारत रत्न पुरस्कार भारतस्य भारत का सर्वोच्च सम्मान है। भारतरत्नम् इति यस्य अर्थः भवति, भारत रत्न इति यस्य अर्थः मतलब इसका अर्थ है, भवति होता है, भारत रत्नम इसका अर्थ होता है जेम ऑफ इंडिया, अर्थात भारतस्य महार्घ नागरिका, महार्घ मीन्स बहुमूल्य कीमती, अर्थात भारत का बहुमूल्य नागरिक, भारत का कीमती नागरिक। भारत सर्वकारः भारतस्य प्रतिष्ठित जनेभ्यः, भारत सर्वकारः मीन्स भारत सरकार, भारतस्य भारत के प्रतिष्ठित जनेभ्यः प्रतिष्ठित लोगों को, गणमान्य नागरिकेभ्यः च और गणमान्य नागरिकों को, तेषाम उनके प्रेरणादायका नाम प्रेरणादायक कार्याणाम कृते कार्य के लिए एतत् पुरस्कारं ददाति, यह पुरस्कार देती है। भारत सरकार भारत के प्रतिष्ठित लोगों और गणमान्य नागरिकों को उनके प्रेरणादायक कार्यों के लिए यह पुरस्कार देती है। भारतरत्नम् इति एतत् पाठयति यत् जीवने सफलतां प्राप्तुं न कोऽपि सरलः मध्यमार्गः। भारतरत्नम् इति एतत् पाठयति, यह सिखाता है यत् कि जीवने जीवन में सफलतां सफलता को प्राप्तुम पाने का ना को अपि सरला मध्य मार्गा, कोई भी सरल बीच का मार्ग या बीच का रास्ता नहीं है। भारत रत्न यह सिखाता है कि जीवन में सफलता पाने का कोई भी बीच का आसान रास्ता नहीं है। व्यक्तिगत जीवने व्यक्तिगत जीवन में, व्यावसायिक जीवने वा अथवा, वा मीन्स अथवा, या अथवा व्यावसायिक जीवन में उच्चतमं लक्ष्यं प्राप्तुं परिश्रमेण सह चारित्रस्यापि आवश्यकता भवति। चारित्रस्यापि मतलब यहाँ पे चारित्र अस्य अपि, ठीक है, संधि करके लिखा गया है चारित्रस्यापि।
व्यक्तिगत जीवन में अथवा व्यावसायिक जीवन में उच्चतमं लक्ष्यम ऊँचे लक्ष्य को प्राप्तुम, प्राप्त करने के लिए परिश्रमेण सह सह मीन्स साथ, परिश्रम के साथ चारित्रस्य अपि आवश्यकता भवति, चरित्र की भी आवश्यकता होती है। चरित्र से मतलब यहाँ पे अच्छे चरित्र की आवश्यकता होती है। व्यक्तिगत जीवन में अथवा व्यावसायिक जीवन में उच्चतम लक्ष्य प्राप्त करने के लिए परिश्रम के साथ अच्छे चरित्र की आवश्यकता होती है। ये आपका पहला पैराग्राफ हो गया। फिर देखिए दूसरा पैराग्राफ देखिए। भारतरत्नं पुरस्कारस्य आवेदकानां चयनं स्वयं भारतस्य राष्ट्रपतिः करोति। भारत रत्न पुरस्कार का, पुरस्कार से मतलब पुरस्कार के, आवेदका नाम मतलब आवेदकों का, चयन मीन्स चयन, स्वयं खुद भारतस्य राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति करोति करते हैं। भारत रत्न पुरस्कार के आवेदकों का चयन स्वयं भारत के राष्ट्रपति करते हैं। एतस्मिन् सम्माने, इस सम्मान में को अपि धनराशि न भवति, कोई भी धनराशि नहीं होती है। एतस्मिन् पारितोषिके, इस पारितोषिक में पुरस्कार में, पारितोषिक में पुरस्कार में, इस पुरस्कार में पिपलस्य पत्रे, पीपल के पत्ते पर सूर्य चित्रेण सह, सूर्य चित्र के साथ भारत रत्न इति लिखितं भवति, भारत रत्न लिखा होता है। इस पुरस्कार में पीपल के पत्ते पर सूर्य के चिन्ह के साथ भारत रत्न लिखा होता है। एतत् ऊर्जाया जीवनस्य च प्रतीकः अस्ति। यह ऊर्जाया मतलब शक्ति, जीवनस्य च और जीवन का प्रतीक है। यह ऊर्जा और जीवन का प्रतीक है। एतेन पुरस्कारेण सह भारतस्य राष्ट्रपतिना प्रमाणितं प्रमाणपत्रम् अपि दीयते। इस पुरस्कार के साथ, एतेन पुरस्कारेण सह मतलब इस पुरस्कार के साथ भारतस्य राष्ट्र राष्ट्रपतिना, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा प्रमाणितम प्रमाणपत्रम, भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रमाणित प्रमाण पत्र अपि दीयते भी दिया जाता है। इस पुरस्कार के साथ भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रमाणित प्रमाण पत्र भी दिया जाता है। अब यहाँ पर देखिए तीसरा पैराग्राफ देखिए। 1963 तमे वर्षे उन्नीस वर्ष में, अभी उन्नीस को अगर आप संस्कृत में पढ़ना चाहें तो नवदश शतम अधिकम त्रिषष्टि, ठीक है, नवदश शतम अधिकम त्रिषष्टि मतलब उन्नीस वर्ष में महाराष्ट्र निवासी, महाराष्ट्र के निवासी महान इतिहासकारा, महान इतिहासकार, संस्कृत जगतः अति उत्तमः विद्वान, संस्कृत जगत के अति उत्तम विद्वान मतलब बहुत अच्छे विद्वान, डॉक्टर पांडुरंग वामन काणे महोदया भारत रत्नेन सम्मानिता अभवत। डॉक्टर पांडुरंग वामन काणे महोदय भारत रत्न से सम्मानित हुए। ये पैराग्राफ आपका हो गया और ये पेज हो गया। अब पेज को अपने आप टर्न कीजिए। देखिए नेक्स्ट पेज पे नेक्स्ट पैराग्राफ में क्या दिया हुआ है। पांडुरंग महोदय से जन्म 1880। अब 1880 को आपको संस्कृत में पढ़ना है तो कैसे पढ़ेंगे? अष्टादश शतम अधिकम अशीति। क्या पढ़ेंगे? अष्टादश शतम अधिकम अशीति, इसको 1880। तो पांडुरंग महोदय से जन्म 1880 तमे वर्षे अभवत। पांडुरंग महोदय का जन्म 1880 वर्ष में हुआ। छात्रकाले एव सः सप्त स्वर्ण पदकानि प्राप्तवान् आसीत्। छात्रकाले मतलब छात्र जीवन में, एव मतलब ही, सः सप्त स्वर्ण पदकानि प्राप्तवान् आसीत्, उन्होंने सात स्वर्ण पदक प्राप्त किए। छात्र जीवन में ही उन्होंने सात स्वर्ण पदक प्राप्त किए। सः मुंबई विश्वविद्यालय बहूनि वर्षाणि यावत् पाठनं शोधकार्यं च अकरोत्। सः उन्होंने मुंबई विश्वविद्यालय में बहूनि वर्षाणि बहुत वर्षों यावत् तक पाठनं शोध कार्यं च अकरोत्। पाठनं मतलब पढ़ाया, चा मीन्स और शोध कार्य मीन्स शोध कार्य रिसर्च जिसको बोलते हैं, चा अकरोत्, चा मीन्स और अकरोत् मीन्स किया। उन्होंने मुंबई विश्वविद्यालय में बहुत वर्षों तक पढ़ाया और शोध कार्य किया। अनंतरम बाद में स तस्मिन् विश्वविद्यालय, वह तस्मिन् उसी विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय में एव ही उपकुलपति अपि अभवत, उपकुल उपकुलपति भी हुए। ठीक है, उपकुलपति मतलब वाइस चांसलर होता है। बाद में वह उसी विश्वविद्यालय में ही उपकुलपति भी हुए। भारते सह अनेकाभि संस्थाभि सह संस्कृत कार्यम अकरोत्। भारत में उन्होंने अनेकाभि संस्था भी मतलब अनेकों संस्थाओं के साथ, सह मीन्स साथ, संस्कृत कार्यम अकरोत् संस्कृत कार्य किया। भारत में उन्होंने अनेक संस्थाओं के साथ संस्कृत का कार्य किया। विदेशेषु अपि विविधेषु सम्मेलनेषु सः भारतस्य प्रतिनिधित्वम् अकरोत्। विदेशेषु विदेशों में भी विविधेषु विभिन्न सम्मेलनों में सह भारतस्य, वह भारत के प्रतिनिधित्वम मतलब प्रतिनिधित्व अकरोत मीन्स किया। विदेशों में भी और विभिन्न सम्मेलनों में उन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व किया। पांडुरंग महोदय चालीस वर्षाणि, चालीस चालीस जो लिखा है, चालीस को भी हम संस्कृत में पढ़ेंगे चत्वारिंशत। चालीस को हम संस्कृत में क्या कहेंगे? चत्वारिंशत। पांडुरंग महोदया चत्वारिंशत वर्षाणि यावत् शोध कार्यं कृतवान्। पांडुरंग महोदय ने चालीस वर्षों तक शोध कार्य किया। सह, यहाँ पे देखिए पैंसठ सौ पृष्ठा नाम, पैंसठ सौ को हम क्या पढ़ेंगे? पंचषष्टि शतम, ठीक है, पंचषष्टि शतम, पैंसठ सौ पृष्ठों का। धर्मशास्त्रस्य इतिहास, धर्मशास्त्र का इतिहास नामकम ग्रंथम लिखितवान, मतलब नामक ग्रंथ लिखा। इन्होंने पैंसठ सौ, उन्होंने पैंसठ सौ पृष्ठों का धर्मशास्त्र का इतिहास नामक ग्रंथ लिखा। पांडुरंग महोदया भारत सर्वकार द्वारा महाउपाध्याय इति उपाधिम अपि अलभत। पांडुरंग महोदय भारत सरकार के द्वारा महा उपाध्याय की उपाधि भी प्राप्त की। महामहोपाध्याय यहाँ पर दिया है, मतलब महा उपाध्याय की उपाधि प्राप्त की। अगला देखिए नेक्स्ट पैराग्राफ, ये आखिरी पैराग्राफ है, इसका क्या दिया है? उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ नब्बे तमे वर्षे, उन्नीस सौ नब्बे को हम संस्कृत में क्या पढ़ेंगे? नवदशतम अधिकम नवति, नवदशशतम अधिकम नवतितमे वर्षे भारतीय संविधानस्य रचयिता, 1990 वर्ष में भारतीय संविधान के रचयिता संस्कृता अभिमानी, संस्कृत के अभिमानी, राजनीतिज्ञ, राजनीतिक अर्थशास्त्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अपि भारतरत्नं सम्मानं प्राप्तवान्। 1990 वर्ष में भारतीय संविधान के रचयिता, संस्कृत के अभिमानी, राजनीतिज्ञ, अर्थशास्त्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी भारत रत्न से सम्मानित हुए। भारत रत्न से सम्मानित हुए या इनको अंबेडकर ने भी, इन्होंने भी भारत रत्न सम्मान प्राप्त किया, हम ऐसे भी कह सकते हैं। फिर क्या है अगला? डॉक्टर अंबेडकर से जन्म 1891, 1891 मतलब अष्टादश शतम अधिकम एक नवति। क्या बोलेंगे? अष्टादश शतम अधिकम एक नवति मतलब अठारह सौ इक्यानवे वर्ष तमे वर्षे अभवत। डॉक्टर अंबेडकर का जन्म अठारह सौ इक्यानवे वर्ष में हुआ था। सः लंदन नगरस्य अर्थशास्त्र विद्यालये, वह लंदन नगर के अर्थशास्त्र विद्यालय में अर्थशास्त्रम न्यायशास्त्रम च अपठत, मतलब उन्होंने लंदन नगर के अर्थशास्त्र विद्यालय में अर्थशास्त्र और न्यायशास्त्र पढ़ाया, न्यायशास्त्र की पढ़ाई की।
डॉक्टर अंबेडकरस्य संस्कृते महती प्रीति आसीत्। डॉक्टर अंबेडकर का संस्कृत से अत्यधिक लगाव था। महती प्रीति मतलब अत्यधिक लगाव था। सह संविधान, यहाँ पे आसीत दिया है ना, इस वजह से था, आसीत मतलब था। सह संविधानस्य निर्माण समये, उन्होंने संविधान के निर्माण के समय राजभाषा रूपेण, राजभाषा के रूप में संस्कृत भाषायाः प्रस्तावं स्थापितवान् आसीत्। राज निर्माण के समय राजभाषा के रूप में संस्कृत भाषा का प्रस्ताव रखा था। सः उत्तमः संस्कृत संभाषकः अपि आसीत्। वह संस्कृत के अच्छे वक्ता भी थे। तो बच्चों, पाठ का अनुवाद यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।